हलो दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट यूसीफ जैक्स और यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं रेड्मी नोट 7S और रेड्मी नोट 8 की बीच में एक स्पीड टेस्ट और जानेंगे कि कौन सा फोन ज्यादा फास्ट है अभी दोनों फोन स्विच आफ है मैं दोनों को एक साथ आन करूँगा और यहाँ पर कुछ अप्लिकेशन से जो मैं एक साथ रन करूँगा तो आप देख सकते हो दोनों ही फोन एक साथ वाइबरेट किया है हाला कि Redmi Note 7S पहले वाइबरेट किया मेरे हाथ में बट देखते हैं कि पहले ओपेन कौन सा डिवाइस होता है यहाँ पर हम लोग काफी सारे minor major test rates करेंगे जिससे पता चलेगा कि 10,000 में कौन सा फोन बेटर है क्योंकि फिलाल तो Note 7S का दाम 9,000 हो गया है और Redmi Note 8 इसका दाम 10,000 है यहाँ पर आप देखोगे अरे आगे ही देखते हैं तो यहाँ पर जैसा कि आपने देखा Redmi Note 8 पहले on हुआ उसके बाद Redmi Note 7S on हुआ ठीक है यह तो हमें पता चलेगा कि पहले on कौन हुआ ठीक है और यह इसकी स्क्रीन आ गई अब आप देख सकते हो कि मैंने background में कोई भी application रण करके नहीं रखा है यानि कि background पूरी तरह से बंध है अब यहाँ पर कुछ applications है मेरे पास जिनको मैं back to back open करूँगा और देखेंगे सबसे पहले काइन मास्टर को open करते है काइन मास्टर मेरा video editor application है जिसको बहुत सारे लोग use करते है काइन मास्टर पहले Redmi Note 7S में on हुआ उसके बाद my device info की थुरू हम लोग अपने device की इसकी info देखेंगे कि क्या कुछ इसके अंदर मिलता है देखने को और कैसा है यह device ठीक है यहां पर आ गया my device info का application आपने देख लिए तो पहले किसमे खुलता है तो time बचाने के लिए मैं चीजें पढ़ूंगा नहीं बस आपको दिखा दूँगा आप देख लिना मेजर चीजें मैं बताऊंगा वह यह है कि दोनों ही android 9 पे रण करता है API level दोनों के 28 है और जो density है pixel की वह 440 दोनों में है और दोनों का refresh rate जो है वह 60 Hz का है और उसके बाद फिर बाकी सारी चीजें यहां पर देखने को आपको मिल जाएगी आगे बढ़ते हैं सीधा CPU पर चलते हैं और देखते हैं कि CPU में मैं आपको क्या कुछ देखा सकता हूं तो CPU में आप इसके सारे clocks देख सकते हो और 8-core का CPU इसके अंदर आपको मिलता है सेम दोनों ही डिवाइस में जोके एक अच्छी बात है और 64-bit का architecture लगा है दोनों ही डिवाइस में सेम वर्जिन का इसमें कोई फर्क नहीं है GPU की बात करें तो GPU Redmi Note 7S में कम है 512 है Adreno का जबकि Redmi Note 8 के अंदर 610 का GPU लगा हुआ है प्रोसेटर दोनों में ही Qualcomm के हैं जैसा कि आपको पता होगा फीचर की बात करें तो Redmi Note 7S के अंदर 91 फीचर से नीचे लिखावा है extension लिखावा है रेखने को मिल सकता है तो camera देख सकते हैं आप camera की detail दी भी है दोनों का जो front camera है वह सेम 12 Megapixel का है जिसकी video resolution 8.3 MB per second के speed से मतलब 8.3 MB per second या per minute है जो भी उसके speed से होगी orientation 90 है focus length जो है दोनों का 4.74 mm का है और focus mode सारे के सारे same है video snapshot same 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 okay so front camera 13.2 Megapixel का दोनों ही device में same है और उसके बाद हो गया so आगे बढ़ते है रेर camera के बादे में detail नहीं लिखावा है बैटरी की बात करें तो दोनों ही device में 4000 mAh की same battery देखने को मिलती है जो कि आप देख सकते हो यहां पर और अभी दोनों में 42-45 परसंट बैटरी है निके battery पर हमारी same same है कोई बात नहीं voltage की बात करते हैं तो voltage ज्यादा support करता है Redmi Note 8 तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं फिर और क्या है okay sensors में चलते हैं sensors इसके अंदर कौन-कौन से मिल जाते हैं यह आप देख सकते हो आप वीडियो पाउस करके यहां पर पढ़ सकते हो मैं बस इसको जो है flash कर दे रहा हूं तक यह आपको एक फोन के अंदर जो अभी है एहर टेल का से सब्सक्राइब दोनों में ही एक ही मतलब लगा हुआ है सिम कार्ड तो नेट की स्पीड जो है वो सेम आएगी या क्या आएगी वो हम दोग देख लेते हैं दोनों में ही हमने एक साथ रन किया है इंटरनेट टेस्ट को यहां पर आप देख सकते हो रिड्मी नोट 8 के अंदर ज्यादा स्पीड जा रही है इस कंपेर टू नोट 7S बट फाइनल रेजल्ट का हम लोग वेट करेंगे यह फिलाल डाउनलोडिंग स्पीड है जो हमेशा जादा होती है अप लोडिंग के कंपेर में मोबाइल ब्राउजर में ठीक है अब देखो यह अप लोडिंग के स्पीड देखा रहा है अप लोड स्पीड Redmi Note 8 के अंदर 25 तक गया है अपलोड स्पीड जो है Redmi Note 7 के अंदर 3.77 है जबकि Redmi Note 8 के अंदर जाधा है तो यहां पर Network Speed में Redmi Note 8 आगे निकल गया अंटुटू Benchmark की ranking मैंने अल्रेडी कर रखी थी time बजाने के लिए तो बस इसको को खोल के मैं आपको देखा देता हूं अंटुटू इस कोर्स में जो है हमारा Redmi Note 8 बीट करता है Redmi Note 7S को किस तरह और बीट करता है वो देखते हैं सबसे पहले तो CPU की बात करते हैं तो CPU में 372 का फरक है उसके बद GPU की की बात करते हैं तो GPU में 24 और 32 का फरक है याए def legit कहीं जाधा आगे है memory में तो Note 8 है ही क्योंकि memory जादा उसके अंदर है UX की बात करें तो UX में जो है Redmi Note 7S आगे हो जाता है हाला कि UX में भी अच्छा कर देते तो बहुत अच्छी बात थी बड़ चलो कोई बात नहीं DRM इंफो के अंदर हम लोग देख लेते हैं क्या कुछ information हमें मिलती है डिवाइस की बारे में जो कि Redmi Note 7S के अंदर पहले open हुआ है यहां पर आप देख सकते हो Redmi Note 7S और Redmi Note 8 डिवाइस की डीटेल मिल गई है और हां description लिंक देती है जिससे कि आप Redmi Note 8 Pro versus Poco F1 का भी speed test देख सकते हैं Okay, तो यहां हम लोग Flipkart ओपन करके देखते हैं कि पहले किससे के अंदर हो थाय हुआ है दोनोंहीद में साथ में Flipkart ऐसे हुआ जैसा कि आपने देखा File Manager देखते हैं किसमें पहले open होता है तो File Manager पहले Redmi Note 8 के अंदर open हुआ है Zender application देखते हैं किसमें पहले open होता है Zender application भी पहले Redmi Note 8 में open हुआ है Paytm जो regular application सब के लिए use होता है तो देखते हैं ये किसके अंदर पहले open होता है ये भी guys Redmi Note 8 के अंदर पहले open हुआ है करूंगा ताकि testing हम लोग कर सकें कि क्या downloading speed आती है actual में तो cpuz यहां पर मैंने खुल लिया और इसके अंदर भी यहां पर मैंने खुल लिया तो देख सकते हो दोनों ही device में cpuz का homepage खुल गया है और इस पे install बटन पर मैं एक साथ टैप किया दोनों में ही एक साथ हुआ waiting for browser और यह Redmi Note 7 के अंदर पहले installation start हुई थी बट जो file है वो पहले Redmi Note 8 के अंदर install हुआ एक छटके में install हुआ और Redmi Note 8 के अंदर install हो चुका है Redmi Note 7S में देर से हुआ जिसा कि आप देख रहे हो Redmi Note 8 के अंदर ads वगेरा भी जो है नहीं आ रहे यह एक अच्छी बात है आगे चलता है Google Chrome के पहले हमारा Redmi Note 8 के अंदर open हुआ है, click bus खोल के देखते हैं पहले किसमें खुलता है, click bus पहले देखा, आपने Redmi Note 7 यह तक के बात करते हैं camera की, तो camera की तो camera की देखते हैं कि पहले Redmi Note 8 में open हुआ है camera की हम लोग एक फोटो लेते हैं और मैं आपको दिखाऊंगा वो फोटो और फर्क देखेंगे हम लोग कि किसके अंदर जो है जादा अच्छी फोटो जाती है तो यहाँ पर देख सकते हैं रेड्मी नोट एट वर्सेज रेड्मी नोट सेवन सो कैमरा में मुझे नहीं लगता है कि कोई फर्क है सिमिलर फोटो आईए आप देख सकते हैं पोको एफ़न क जो ड्रामा शौमी ने किया है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है पिक्चर जो आई है वो बिल्कुल सेम टू सेम आई है आगे बढ़ते हैं उसके वाद हम लोग देखते हैं यहाँ पर प्रोसेशर हो गया क्या बचा है पबचा है तो पबची देखाने से पहले मैं आपको ग्राफिक्स के अंदर अगर मैं आप गौर करोगे तो रिड्मी नोट 8 के अंदर पबची के लिए ग्राफिक्स वो थोड़ा कम है एस कंपेर टू रिड्मी नोट 7 यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर जो है HD तक जाता है जिसके आप देख रहे हो HD प्लस अरे यह क् है वहीं अगर रिड्मी नोट 8 की बात करें तो इसमें बैलेंस प्लस मीडियम तक रहता है तो यह यार मतलब कहीं ने कहीं कमी है कि रिड्मी नोट 7 इसके अंदर हम लोग ज्यादा लेवल पर यूज़ कर सकते है PUBG को जिबके रिड्मी नोट 8 में अभी तक इनोंने रोक के रखा है कब देंगे देंगे कि नहीं देंगे यार मुझे बिल्कुल नहीं पता अब हम लोग PUBG ओपन करते हैं सीधा सीधी और देखते हैं कि इसमें पहले ओपन होता है तो पहले ओपन होना रिड्मी नोट 7S में स्टार्ट हुआ है बट जैसा कि मैंने बताया ओपन किसी ए बढ़ गया है नोट 7S के कॉंपरेशन में और आम शूर कि रेड्मी नोट 8 में अब जो है पहले खुलने वाला है तो देखा आपने रेड्मी नोट 8 में पहले खुला लेकिन आईडी के वज़ा से यहां पे दिक्कत हो गई खुल चुका है पेज आप देख सकते हो पीछे पेज खुल चुका है बट यह अभी ओपन नहीं होगा विकाउज आईडी वाला इशू हो गया ओपन कहां होगा रेड्मी नोट 7S के अंदर ओपन होगा ठीक है तो यहां पर मैंने आपको बता दिया यह सारी चीजें ओवराल लुक्स की बात करो तो यहर पोको रेड्मी न तो दोस्तों ही और लाउक करन वीडियो को मत भूलना चैनल को जरूर सबस्क्राइब करना ऐसे ही वीडियो दमारे चैनल पे और देखने के लिए